बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का पाठ बीस विप्लव गायन के भाषा की बात पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल कर रहे हैं। और बच्चों, आपकी ये जो विप्लव गायन कविता है, इसको लिखने वाले हमारे कवि हैं बालकृष्ण शर्मा नवीन। बच्चों, अब तो आपको कविता का नाम और कविता के कवि अच्छे तरह से याद हो गए होंगे। बच्चों, पाठ के इस भाग में आज हम भाषा की बात पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल कर रहे हैं। भाषा की बात यानी कि व्याकरण से संबंधित प्रश्न। तो बच्चों, देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। कविता में दो शब्दों के मध्य इस चिन्ह का प्रयोग किया गया है। बच्चों, क्या है यह चिन्ह? यह चिन्ह हमारा योजक चिन्ह है, जिससे उथल-पुथल मच जाए, कण-कण में व्याप्त वही स्वर। इन पंक्तियों को पढ़िए और अनुमान लगाइए कि कवि ऐसा प्रयोग क्यों करता है। तो बच्चों, आपने कविता में देखा होगा कि आपको इस तरह का चिन्ह देखने को मिल रहा होगा, जैसे कि देखिए उथल पुथल, कण कण में, इस तरह का चिन्ह कवि ने बार-बार प्रयोग किया है। बच्चों, क्या कहते हैं इस चिन्ह को? इस चिन्ह को हम योजक चिन्ह कहते हैं। और आपको यह बताना है इस प्रश्न में कि कवि ऐसा प्रयोग क्यों करते हैं, यानी कि अपनी कविता में कवि ने इस चिन्ह का प्रयोग क्यों किया है। देखिए उत्तर, कविता को प्रभावशाली बनाने व शब्दों में प्रवाह लाने और बल देने के लिए इस चिन्ह योजक चिन्ह का प्रयोग किया गया है। बच्चों, चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कविता में योजक चिन्ह, पूर्ण विराम आदि विराम चिन्हों का प्रयोग रुकने, आगे बढ़ने, किसी खास बात को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। कविता पढ़ने में इन विराम चिन्हों का प्रभावी प्रयोग करते हुए काव्य पाठ कीजिए। बच्चों, आपने कविता को गौर से पढ़ा होगा तो आपने ध्यान दिया होगा कि कविता में जगह-जगह बहुत सारे विराम चिन्हों का प्रयोग किया गया था। जैसे कि कहीं-कहीं योजक चिन्ह थे, कहीं पूर्ण विराम था, कहीं अर्ध विराम, कहीं अल्प विराम, ऐसे विराम चिन्हों का प्रयोग किया गया था। बच्चों, विराम चिन्ह का प्रयोग हम अपने भावों और भाषा में स्पष्टता लाने के लिए करते हैं और जब विराम चिन्हों का प्रयोग करके हम कोई कविता पढ़ते हैं तो वो पढ़ने में बहुत अच्छी लगती है। आपको इस प्रश्न में क्या करना है, विराम चिन्हों का प्रयोग करते हुए आपको काव्य पाठ करना है, यानी कि कविता पढ़नी है। तो बच्चों, आइए पढ़ते हैं कविता। देखिए, कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, एक हिलोर इधर से आए, एक हिलोर उधर से आए। सावधान मेरी वीणा में चिंगारियां आन बैठी हैं, टूटी है मिजराबें, अंगुलियां दोनों मेरी ऐठी हैं। कंठ रुका है महानाश का, मारक गीत रुद्ध होता है, आग लगेगी हृदय में, अब शुद्ध युद्ध होता है। झाड़ और झंकार दग्ध है इस ज्वलंत गायन के स्वर से, रुद्ध गीत की क्रुद्ध तान है निकली मेरे अंतर तर से। कण कण में है व्याप्त वही स्वर, रोम रोम गाता है वह ध्वनि, वही तान गाती रहती है कालकूट फणी की चिंतामणि। आज देख आया हूँ जीवन के सब राज समझ आया हूँ, भ्रू बिलास में महानाश के पोषक सूत्र परख आया हूँ। बच्चों चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगले प्रश्न में क्या है। गद्य में आम तौर पर शब्द का प्रयोग, यानी गद्य में आम तौर पर है शब्द का प्रयोग वाक्य के अंत में किया जाता है। जैसे कि देशराज जाता है, यहाँ पर है शब्द का प्रयोग हमने वाक्य के अंत में किया है। अब कविता की निम्न पंक्तियों को देखिए, देखते हैं। कण कण में है व्याप्त वही तान गाती रहती है। तो बच्चों आप जब कविता की इन पंक्तियों को देख रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर है शब्द का प्रयोग वाक्य के अंत में नहीं है बल्कि वाक्य के बीच में है, और यहाँ पर भी वाक्य के बीच में है यानी कि अंत में है, यहाँ पर भी वाक्य के अंत में है। बच्चों यहाँ पर अलग-अलग इन पंक्तियों में है शब्द का प्रयोग अलग-अलग जगह पर किया गया है। कविता में अगर आपको ऐसे अन्य प्रयोग मिले तो उन्हें छांट कर लिखिए। तो बच्चों इस प्रश्न में आपको क्या करना है, आपको कविता पढ़नी है और कविता पढ़कर आपको है शब्द पर ध्यान देना है कि ये जो हमारा है शब्द है उसका प्रयोग कहाँ-कहाँ किया गया है। देखिए रुद्र गीत की क्रुद्ध तान है। बच्चों यहाँ पर वाक्य के अंत में है शब्द का प्रयोग किया गया है। रोम रोम गाता है ध्वनि, यहाँ पर है शब्द का प्रयोग वाक्य के बीच में किया गया है। चलते हैं अगले प्रश्न पर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है।
निम्न पंक्तियों को ध्यान से देखिए। कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ, एक हिलोर उधर से आए। इन पंक्तियों के अंत में आए जाए जैसे तुक मिलाने वाले शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसे तुकबंदी या अंत्यानुप्रास कहते हैं। कविता से तुकबंदी के अन्य शब्दों को छांटकर लिखिए। बच्चों, आपने कविता पढ़ी होगी तो आपने ध्यान दिया होगा कि इन कविता में एक तुकबंदी का विशेष ध्यान रखा गया है। कैसे रखा गया है? देखिए, कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ, एक हिलोर उधर से आए, एक हिलोर उधर से आए, यानी आए और जाए जैसी तुकबंदी हमें कविता में जगह जगह देखने को मिली है। इन तुकबंदियों से क्या होता है? इन तुकबंदियों से हमारा काव्य बहुत ही सरस और सरल लगने लगता है। बच्चों, इसे तुकबंदी या अंत्यानुप्रास कहते हैं। आपको इस प्रश्न में क्या करना है? कविता से तुकबंदी के अन्य शब्दों को छांटकर लिखना है। देखिए किस तरह से लिखेंगे। बैठी है, ऐठी है, रुद्ध होता है, युद्ध होता है, स्वर से, अंतर तर से, समझ आया हूँ, परख आया हूँ। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो के पाठ बीस के भाषा की बात पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल किए। बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये भाषा की बात पर आधारित अभ्यास प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद बच्चों।